चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माम दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 21 जुलाई 2024 दिन रविवार, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि शाम तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रात बारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। इसके उपरांत श्रवण नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहुकाल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय शाम पांच बजकर तीस मिनट से सात बजकर नौ मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा 21 जुलाई सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट तक धनु राशि में और उसके बाद मकर राशि में संचार करेगा। सूर्य आज कर्क राशि में रहेंगे। Vrishabh Rashifal 21 जुलाई 2024 दिन रविवार, आज आपके करियर में कुछ चुनौतियां आ सकती हैं। आपको बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है और सहकर्मियों से विश्वासघात का भी सामना करना पड़ सकता है। हालांकि आपकी महान महत्वाकांक्षा और नेक दयालु स्वभाव चमकेगा। इस समय का उपयोग अपने दीर्घकालीन लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने और अपने मूल्यों के प्रति सच्चे रहने के लिए करें। असफलता मानवीय लग सकती है, लेकिन याद रखें कि हर झटका वापसी की तैयारी है। दिन की ऊर्जा को आशावाद और लचीलेपन के साथ अपनाएं। अपनी आंतरिक शक्ति पर भरोसा रखें और आगे बढ़ते रहें। आपकी दृढ़ता आखिरकार रंग लाएगी और उज्जवल दिन आने वाले हैं। आपका हंसमुख स्वभाव दूसरों को खुश रखेगा। इस राशि के जो लोग विदेशों में व्यापार करते हैं उन्हें आज अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है। अगर आप पार्टी करने की सोच रहे हैं तो अपने अच्छे दोस्तों को बुलाएं। ऐसे कई लोग होंगे जो आपका उत्साह बढ़ाएंगे। गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड से धोखा मिल सकता है, इसलिए सतर्क रहें। अगर आप व्यवसाय में किसी नए भागीदार को जोड़ने पर विचार कर रहे हैं तो यह जरूरी होगा कि उससे कोई भी वादा करने से पहले आप सभी तथ्य अच्छी तरह से जांच लें। कोई रोचक मैगजीन या उपन्यास पढ़कर आज का दिन अच्छी तरह से व्यतीत कर सकते हैं। आपका जीवन साथी रोजमर्रा की जरूरतों को पूरा करने से पीछे हट सकता है, जिसके चलते आपका मन उदास हो सकता है। कुंभ राशि के लोग अपने काम के प्रति समर्पित रहें। इस समय ग्रहों का पूर्ण सहयोग बना रहेगा। पुराने मित्रों से मुलाकात आपको तरोताजा करेगी। एकांत अथवा किसी आध्यात्मिक स्थल पर कुछ समय व्यतीत करने से मानसिक सुकून भी मिलेगा।
खुद के लिए निर्धारित लक्ष्य का दबाव डालकर अपनी उत्पादकता को कम न करें, इस बात का ख्याल रखना जरूरी है। विभिन्न कारणों से आज भावनात्मक रूप से असुरक्षित महसूस करेंगे। किसी भी निर्णय को लागू करने के लिए धैर्य दिखाने की आवश्यकता होगी। आपको प्रयास जारी रखने की आवश्यकता है। छोटे प्रयास भी कभी-कभी बड़े बदलाव ला सकते हैं। विदेश में काम करने का अवसर जल्द ही प्राप्त होगा, जो कुछ दिनों के लिए ही लाभकारी साबित हो सकता है, लेकिन इसका फायदा उठाने की कोशिश करें। साथी के साथ बंद हुई बातचीत के कारण तकलीफ हो सकती है। पेट से संबंधित समस्या हो सकती है, जो ठीक होने में समय लगेगा। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ अन्य कार्यों में समय व्यतीत करेंगे। आपको कोई बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है जो आपको आनंद देगा। आपकी नेतृत्व क्षमता पहले से अधिक बेहतर रहेगी और आप अपने कार्यों को लेकर जागरूक रहेंगे, जिसमें आप तेजी दिखाएंगे तभी वे समय पर पूरे हो सकेंगे। आपके मन में प्रतिस्पर्धा का भाव भी बना रहेगा। आपके परिवार के सदस्यों के साथ किसी मुद्दे पर असहमति होने के कारण थोड़ी बहस हो सकती है। आप कुछ नए लोगों के साथ जुड़ने में सफल रहेंगे। गृहस्थ जीवन में प्रेम बना रहेगा, क्योंकि आपके साथी भी आपकी बातों को पूरा महत्व देंगे। विद्यार्थी यदि किसी प्रतियोगिता के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो वे कर सकते हैं। अनावश्यक खर्चों की अधिकता आपको परेशान कर सकती है, इसलिए सावधान रहें। ध्यान रखें कि आपकी कोई जिद आपके लिए समस्या खड़ी कर सकती है, इसीलिए समय के अनुसार अपने व्यवहार में भी लचीलापन रखें। विद्यार्थी मौज मस्ती में अपना समय न गंवाएं। बात करते हैं प्रेम जीवन की। आज का दिन अपने संबंधों में कड़वाहट और कटुता को कम करने और सुधारने का है, लेकिन आपको ही पहल करनी होगी। अपनी महत्वाकांक्षाओं और गर्व को पीछे छोड़कर चीजों को अपने हाथों में लेना होगा, अन्यथा आपका रिश्ता उथल-पुथल की सवारी जैसा हो जाएगा। आज आपका साथी सभी सुझावों के लिए मन खुला रखेगा। प्रेम जीवन में कुछ चुनौतियां आने की संभावना है। एकल लोगों के लिए यह एक अच्छा समय है अपने क्रश की दीर्घकालिक अनुकूलता का समझदारी से आकलन करने के लिए। चीजों को धीमी गति से लें और महत्वपूर्ण निर्णय लेने में जल्दबाजी से बचें। यदि आप किसी रिश्ते में हैं तो गहरे स्तर पर फिर से जुड़ने के लिए घर पर एक आरामदायक शाम की योजना बनाएं। छोटी मोटी असहमति सामने आ सकती है, लेकिन उन्हें धैर्य और समझदारी से हल करें। दिल को खुला रखें और याद रखें कि ये छोटी छोटी बाधाएं विकास के अवसर हैं।
दिन को आशावाद के साथ अपनाएं और प्रेम को किसी भी चुनौती का सामना करने में आपका मार्गदर्शन करने दें। अब बात करते हैं करियर की। आज धनु राशि में चंद्रमा की उपस्थिति आपके पेशेवर जीवन में आशावाद और उत्साह भर देती है। हालांकि आपको कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इन्हें छिपे हुए अवसरों के रूप में देखें। अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों की उसी सावधानी से समीक्षा करने के लिए समय निकालें जिस सावधानी से आप अपने रोमांटिक प्रयासों को देखते हैं। अपने करियर के लक्ष्यों पर ध्यान देते हुए और अपने सच्चे जुनून को पुनर्जीवित करते हुए कुछ समय बिताएं। नए अवसरों के लिए खुले रहें, लेकिन जल्दबाजी में निर्णय लेते समय सतर्क रहें। कार्यस्थल पर छोटे मोटे झगड़े हो सकते हैं। धैर्य और सहानुभूति के साथ उनसे निपटें। यात्रा को स्वीकार करें और विश्वास रखें कि आप अपने सपनों को पूरा करने के लिए सही रास्ते पर हैं। व्यावहारिक परिस्थितियां आज आपको तेजी से काम करने के लिए मजबूर कर सकती हैं, लेकिन आपका मन अपने परिवार के साथ समय बिताने में अधिक रुचि दिखाएगा। इसीलिए आपको कुशलता से अपनी दोनों प्रतिबद्धताओं को निभाना होगा। अपने काम को नजरअंदाज न करें, हालांकि आपका मन विचलित हो सकता है। दोनों के संतुलन के लिए अपने खाली समय, दोपहर के भोजन के घंटे और अवकाश के बाद का समय उपयोग कर सकते हैं। बात करते हैं सेहत की। आप कुछ तनाव में लग रहे हैं। फिटनेस के लिए बाहर मैदान में खेले जाने वाले खेल जैसे तैराकी और योग का अभ्यास करें। अपने फेफड़ों की क्षमता बढ़ाने और मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए इसे नियमित रूप से करें। यदि मौसम बहुत ठंडा हो तो बाहर ना करें, नहीं तो नुकसान भी हो सकता है। ऐसी स्थिति में जिम जाकर ट्रेनर के अनुसार हल्की फुल्की कसरत करें। आज का उपाय, गरीबों की मदद करें और सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। यह बहुत शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।